अगर वो कोई बहुत अच्छी ड्रेस पहनती है तो उनका पूरा लुक खराब कर देता है वो किस वज़े से लुक खराब हो जाता है उनके वैली फैट की वज़े से तो जालता लड़ियों की प्रॉब्लम हो जाती है वैली फैट होने के भी कई वज़ा हो सकती है टाइम पर खाना ना खाना या बहुत जादा जंग फूट खाना बहुत जादा खाते रहना बहुत जादा बर्गर पिज्जा इन सब चीजों पर डिपेंड रहना तो ये फैट का बहुत में कारण है आज कल के जो बच्चे हैं वो यही चीजे खाना पसंद करते हैं तो उनके काफी चीजे बिमारिया भी हो जाती हैं बहुत सारी चीज हो जाती हैं चलिए खेर हम इस ब बिल्कुल फर्क पता चलेगा कि आपका कितना बेली फैट कम हो गया है तो उसके लिए आपको क्या करना है ये वीडियो पूरी देखनी है कि आपको किस तरीके से क्या चीजे इस्तमाल करनी है जिस्स repeated बहुत जल्दी रिडिूज हो जाए तो उसके लिए फरेंड्स में कर दीजिए और पसंद आई तो प्लीज अपने फ्रेंड में भी शेयर कर दीजिए क्योंकि आज कर फैट की समस्य बहुत आम हो चुकी है अगर जब एक बार बैली फैट बहार हो जाता है तो बहुत ही मुश्किल हो जाता है उसको अंदर करना बहुत से लोग जीम करते हैं पता नहीं क्या क्या चीज़े अपनाते हैं लेकिन फिर भी उनका फैट कम नहीं हो पाता है मैं आपको एक बहुत अच्छी से ड्रिंक बताने जारी हूँ जो आपके फैट को भी रिड्यूस करेगी और साथ ही आपके इसकिन पे एक चमक भी लेकर आएगी तो उसके लिए हमें चाहिए होगी अद्रक जी हाँ और अपने साही सुना आपको चाही है एक अद्रक- आप एक अद्रक ले लिए इसका थोड़ा सा भाग ले लिए आपको यह इतना सा भाग लेना है इसको छटाके रख देते हैं इसको आप पाट कर लीजे किस्टा और इसके बाद आपको जरृवत होगी लेमन की आपको जरुना ATR PANA अब इसको करना क्या है हमें इसका ना रस निकाल देना है एक बाउल ले लिचे और इसका जित्ता भी रस है उसको निकाल दीजे यह बहुत अच्छी ट्रिंक है फ्रेंड्स अगर जब आप पिएंगे तो आपको इसका फायदा बहुत ही जल्दी दिखेगा इस तरी के साथ इसका सारा दूस निकाल दीजे अब आप इसको कट कर दीजे आप आप इसे भी बिना कट करें भी छोड़ सकते हैं यह से दोग्स आपको तुम से इसका बात लुद्स मसफ़ें अब हमें इसको क्या करना है अब हम इसको अबशे खाल के काथ अज़्या आपको बताती हों कि आपको किस तरीके से इसको ऊपवालना एँ है और हमें लास्स नला 25-äcken चलाथ के सब्सकतरों देचंषिण संच में करने में टोपर गायरा काजने मेंज़ाएँ कर आपको एक बबाकना ले लेना हैं और गैस को अन्थि आर आदे इसको हमें अच्छे से बॉil करना है जब तक तक हमें इसकी गयस बंद नहीं करना है और नहीं जब तक हमें पीना है तो हम इसको पांस से दस मिलट के लिए इसको बॉil करेंगे यह हमारा बॉil हो गया है अब हम इसको दस मिलट के लिए छोड़ देंगे जब तक यह थोड़ा सा थंड़ा नहीं हो जाता फ्रेंड्स जो मैरे जो अबाला था वो मेरा थोड़ा थंड़ा हो चुका है तो मैं इसको अब छान लेती हूं इसको मैंने चान लिया है अब इसमें हमें एड करना है लेमन यह वही लेमन है जो हमने उसका जूस निकाला था तो हम इसको एड कर देंगे अब हमें जो लास्ट जो हमारा बहुत जादे इंपोर्टेंट है वो जो एड करना है वो है हनी तो हम इसमें एक चम्मस से भी कम हनी को एड कर देंगे हमें हनी जादा नहीं लेना है हमें आधे से भी कम हनी लेना है तो यह हमारे दो गजब तने मिक्स कर लें तो यह हमारे ने द्रिंक बनके तयार होगगे अब हमें इसको पीना कैसे है हम जब भी सुबह में उठे तो सबसे पहले हमें गरम पानी पीना है इत्ता भी गरम नहीं पीना कि आपका मूँ जल जा है तो आपको नॉर्मल गरम गुनगुना ही पानी पीना है उसके बाद अगर आप एक्सोसाइस करती है या नहीं करती है तो आप उससे तोड़ा सा गैप लेका आप इस रिंग को पी लीजे पर आपको फ्रेंड्स ये रेगुलर करना आपको 15 दिन में फर्क जरूर पता चलेगा इसका 100% रिजल्ट है आप जब इसको रेगुलर करेंगी तो आपको जरूर पता चलेगा आपको ये वीडियो पसंद आई होगी पसंद आई हो तो आप इसको लाइक भी कर दीजे शेर भी कर दीजो आप मेरे चानल को सब्सक्राइब कर दीजे उसके प्राबर में जो बैल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजे ताकि मेरे वीडियो के लेटेस नोटिफिकेशन आप त प्रते के लिबाबाब